नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। बीए सेकेंड ईयर में Foundation course के अंतर्गत English Language फाउंडेशन में दोस्तों एमसीक्यू वाली क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर वाली सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज हम बात करेंगे फर्स्ट यूनिट की एक और कहानी पर, जिसका नाम है God see the truth but waits. ईश्वर सच्चाई को जानता है लेकिन इंतजार करवाता है, है ना, जो कि टोल्स्टॉय साहब के द्वारा लिखित है। कहानी के दोस्तों जितने भी आवश्यक और महत्वपूर्ण हमारे जितने भी एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर हो सकते हैं उन सब पर हम डिस्कस करेंगे। आप सभी भली भांति जानते हैं, जो कंटिन्यू और निरंतर रूप से क्लासेस ले रहे हैं उनको अच्छे से पता है कि ये क्लासेस हमारी डिटेल डिटेल क्लासेस नहीं बल्कि शॉर्ट क्लासेस है, जिसमें सिर्फ हम क्वेश्चन आंसर को ही डिस्कस कर रहे हैं। इसके अलावा डिटेल क्लासेस भी हमारी प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। यदि आपके पास समय है और आप चाहते हैं कि इंग्लिश या और अन्य सब्जेक्ट जो कि बीए के सब्जेक्ट हैं जिनको आप पूरे विस्तार से डिटेल में और free ऑफ कॉस्ट बिना कोई चार्ज दिए अटेंड करना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट को विजिट करें। वहां पर सभी सेशन हमारे पूरे विस्तार पूर्वक अवेलेबल करवाए गए हैं। क्रम अनुसार सभी सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के सभी लेक्चर आपको क्रम अनुसार मिल जाएंगे। वो प्रत्येक लेक्चर की डिस्क्रिप्शन में उसकी पीडीएफ नोट्स भी अवेलेबल करवा दी गई है। आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। दोस्तों आज के सेशन के अंतर्गत फर्स्ट यूनिट में जैसा कि आप सभी जानते हैं, लेकिन जो नए स्टूडेंट हैं उनको भी बता दूं दोस्तों, फर्स्ट यूनिट में ये पांच कहानियां थी, इन पर हम डिस्कस कर चुके थे poem पर, जिसके अंतर्गत हम चार पोइम्स पर डिस्कस कर चुके हैं: Daffodils, Bengal Sailor, Battles Beyond Politics and Religion, Letter to God. और आज हम इस पांचवी poem पर डिस्कस करने जा रहे हैं, अर्थात कि poem की एक सारांश को देखेंगे। सारांश मैं ऐसे ही आपको समझाऊंगा, उसके बाद में इससे रिलेटेड पच्चीस क्वेश्चन आंसरों पर हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। क्लियर है? आइए दोस्तों तो शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। क्वेश्चन ले उससे पहले इस पूरी कहानी का अर्थात इस पूरी poem का एक छोटा सा जो एक सारांश है वो मैं समझा दूं, जिससे कि आपके मस्तिष्क में कुछ पात्रों से आपका परिचय भी हो जाएगा और साथ ही साथ में आपको एक स्टोरी समझ आ जाएगी जिस पर क्वेश्चन आंसर जिस स्टोरी पर बेस्ड है। दोस्तों ये कहानी रूस की रूस के एक व्लादिमीर शहर की है। यहाँ पर एक एक्सियोनोव नाम का एक युवा व्यापारी हुआ करता था और व्यापारी कहानी में बताया गया है कि जो पात्र था एक्सियोनोव, ये विवाह अर्थात की शादी से पहले जो है इसका कैरेक्टर जो था वो आ, काफी सिंगिंग और मारधाड़ टाइप का रहा है। और इसके अलावा इसका जो टॉपिक, इसका जो कैरेक्टर था ये दोस्तों, ये विवाह से पहले शराब में लिप्त रहा करता था और सिंगिंग में विशेष रूप से ये रुचि रखता था। लेकिन विवाह के बाद में इसकी आदतें बदली, परिवर्तित हुई और इसके बाद में ये जो है अपने परिवार के साथ अच्छे से खुशी खुशी रहने लगा। लेकिन आगे चलकर के इसने अपने बिजनेस में, अपने व्यापार में मुनाफे के लिए इसने अपने सामान को बेचने के लिए एक अन्य शहर के एक मेले में जाने का निश्चय किया। मेले में जाने को तैयार था, वैसे ही दूसरे दिन मेले में जाने को तैयार था, लेकिन इसकी पत्नी आती है और वो बताती है कि रात में उसने एक स्वप्न देखा जो कि भयानक स्वप्न था, बुरा स्वप्न था। और वो बताती है कि आप जो है वापस नहीं लौट पा रहे हैं, जो आप यात्रा कर रहे हैं, इस यात्रा से आप लौटते तो हैं लेकिन तब तक आपके बाल सफेद हो चुके होते हैं। लेकिन इस बात को एक्सिनोव जो कि व्यापारी था वो इस पर इस बात को नजरअंदाज करते हैं, अर्थात कि अपनी पत्नी के सपने को नजरअंदाज करते हैं और ये अपने व्यापार के लिए चल पड़ते हैं। चलते चलते इनको काफी समय हो जाता है और बीच में मेले में पहुंचने से पहले ही जो है इन्हें कहीं बीच में रुकना पड़ा। सराय में, अर्थात कि जो लॉज हुआ करती है, लॉज में ये रुकते हैं। वहां पर उनको एक और व्यापारी मिलते हैं, उनके साथ ये रात बिताते हैं और रात समाप्त होने पर सुबह फिर से ये अपने मार्ग में चल पड़ते हैं। लेकिन पता चलता है आगे जाकर के कुछ पुलिस अधिकारी मिलते हैं, वो इनको रोकते हैं और इनसे पूछताछ करते हैं। और जब इनको पता चलता है कि पूछताछ क्यों की जा रही है, क्योंकि जो व्यापारी उनके साथ रात में एक्सिनोव के साथ में जो रात में रुके थे उनका गला काटकर किसी ने हत्या कर दी होती है। जब उसको ये पता चलता है तो ये भी अक्षुब्ध रह जाते हैं, मतलब कि दंग रह जाते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है। और आगे चल कर के जो है पुलिस अधिकारी उनको ले जाते हैं और जेल में बंद कर देते हैं। इनको सजा भी सुना दी जाती है। जेल में काफी इनको लगभग छब्बीस वर्ष हो जाते हैं, तब तक इनके बाल सफेद हो चुके होते हैं। और बीच में इनकी पत्नी इनसे मिलने के लिए भी आती है, लेकिन चूंकि शादी से पहले जिस प्रकार का इनका कैरेक्टर था तो पत्नी भी इन पर पूरी तरह विश्वास नहीं कर पाती है कि उनको भी लगता है कि हो सकता है शायद इन्होंने ही ऐसा किया होगा। तो इनको व्यापारी को बड़ा अजीब सा लगता हो, थोड़ा सा अपने आप पर भी संदेह होता है, बेकार सा लगता है, क्योंकि खुद की पत्नी ही उन पर विश्वास नहीं कर रही होती है। इस बीच में दोस्तों छब्बीस वर्ष बाद में एक एक व्यक्ति, अन्य व्यक्ति आता है, अर्थात कि एक अन्य कैदी आता है जेल में, और उसके व्यवहार से, उसकी बातों से उसे डाउट होता है कि कहीं ना कहीं इसका एक्सियोनोव और जिस कारण से वो जेल में है उससे कहीं ना कहीं उसका संबंध है।
लेकिन बाद में आगे चल कर के और एक रात में वो रात में जागते हैं एक्सियोनोव और वो देखते हैं कि जो नया कैदी आया था जिसका नाम होता है मकर, ये जेल में सुरंग खोद रहा होता है भागने के लिए, लेकिन वो देख कर के भी जो है अनजान हो बन जाते हैं और वो जेलर को कुछ नहीं बताते हैं। तो इस बात से वो मकर भी खुश हो जाता है और खुश होकर के एक्सियोनोव को पूरी घटना बताता है और बताता है कि जिस जुर्म में वो जेल में है उसका वास्तविक जो मुजरिम है वो मकर ही है। ये सारी बातें होती है, उसकी रिहाई होती है, लेकिन आ, सारी कहानी चलती है। रिहाई का वक्त आ जाता है एक्सियोनोव का, लेकिन पता चलता है कि उसको रिहाई के बाद में जो है, जब तक उसकी रिहाई होती है तब तक वो जीवित नहीं रहते हैं, वो शांत हो जाते हैं, मर जाते हैं। ये छोटी सी एक दुखद कहानी थी हालांकि, लेकिन इस कहानी पर ही जो है दोस्तों कुछ प्रश्न या उस कहानी पर निर्धारित है, उन्हीं क्वेश्चन आंसर्स पर हम हम डिस्कस करने जा रहे हैं। कहानी सुनाने के पीछे मेरा उद्देश्य ये था कि एक्सियोनोव या कहें कि मकर जैसे पात्रों से आप परिचित हो जाए और पूरी घटना के बारे में आपको मोटा मोटा सा पता होना चाहिए, जिससे आप क्वेश्चन आंसर्स को अटेम्प्ट करने में आपको समस्या ना आए। चलिए अब शुरू करते हैं अपने क्वेश्चन आंसर वाली यात्रा। पहला क्वेश्चन है, who wrote God see the truth but waits. ये जो poem है God see the truth but waits किसने लिखी है, अर्थात कि किसके द्वारा लिखित है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऐसे ही वो चार ऑप्शन आपको एग्जाम में दिए जाएंगे, है ना। तो ये दोस्तों मैं इसका आंसर प्रारंभ में ही आपको बता चुका था, Leo Tolstoy के द्वारा लिखित है God see the truth. Clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, अगला क्वेश्चन है आपका who narrates who narrates God see the truth but waits. ये जो poem है इसके कहानीकार कौन है या कथावाचक कौन है, है ना। नरेट्स अर्थात कि नरेटर, नरेटर का हिंदी अनुवाद होता है कथावाचक। तो कहानी टोल्स्टॉय साहब ने ही लिखी है, ठीक है ना, तो इसलिए आंसर इसका बी करेक्ट हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in what years in what year was God see the truth but waits published. जो ये poem है ये पब्लिश कब हुई थी, तो ईयर बताए गए हैं नाइनटीन एटी नाइन में, दो हज़ार एक में या अठारह सौ सतहत्तर में या अठारह सौ बहत्तर में। इसका राइट ऑप्शन होगा मेरे प्यारे दोस्तों ऑप्शन डी करेक्ट होगा इसका। अठारह सौ बहत्तर में जो है ये poem प्रकाशित की गई थी, पब्लिश की गई थी। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in what country is God God see the truth but waits set, अर्थात कि किस कंट्री में इस आ, को स्थापित किया गया था, अर्थात कि इस जो ये poem है ये poem किस कंट्री में लिखी गई थी या आ, किस कंट्री के गांव का गांव की चर्चा की गई है, उस व्यापारी की बात की गई। तो मैंने प्रारंभ में आपको बताया था रूस की बात की गई है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन ए ही हो जाएगा, रशिया। क्लियर है, ऑप्शन ए, माफ कीजिएगा प्रूसिया है, एस रशिया नहीं है, है ना। तो राइट ऑप्शन होगा इसका रशिया, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, ठीक है ना, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, who is the stories प्रोटोगोनिस्ट, प्रोटोगोनिस्ट का मतलब होता है नायक। तो इस स्टोरी का नायक कौन है? इस स्टोरी का नायक कौन है? सिमोनिच। दोस्तों इस सिमोनिच जो है ना, जो मैंने आपको बताया सिमोनिच मकर जो बताया था ना आपको, दूसरा कैदी, उसका पूरा नाम है सिमोनिच मकर, ठीक है ना, मकर सिमोनिच या कुछ भी कह दीजिए चलता है, ठीक है ना। एक्सनोव, एक्सोनोव जो कि व्यापारी था, तो है ना, इसके अलावा एक्सोनोव की वाइफ या टोल्स्टॉय, तो इस कहानी का नायक कौन है, poem का नायक कौन है? प्रोटोगेन प्रोटेगोनिस्ट, प्रोटेगोनिस्ट एक एक्चुअल में इन कहानियों में जो कुछ ऐसे वर्ड भी आते हैं जो थोड़े से परिवर्तित होते हैं, सिर्फ आपके कंफ्यूज करने के लिए इस प्रकार के वर्डों का यूज किया जाता है, that's all, इससे ज्यादा कुछ नहीं और, ठीक है ना। तो एक्सनोव जो है इस कहानी का नायक है, ठीक है ना, प्रोटैगोनिस्ट है, इसलिए ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the story's prime primary antagonist. Primary antagonist मतलब प्राथमिक जो आ, उसका प्रतिपक्षी था, स्टोरी का प्राथमिक प्रतिपक्षी कौन था, समझ रहे ना। जैसे पहला नायक तो कौन था, एक्सोनोव था, है ना, और एक्सोनोव किसकी सजा के, किसके जुर्म के कारण जेल में गया था, तो सिमोनिच मकर के कारण गया था, है ना, इसलिए ऑप्शन इसका ए करेक्ट होना चाहिए। क्लियर है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what activities were Aksionov found in his youth, अर्थात ये कि वो अपनी जवानी में, जवानी अर्थात कि विवाह से पहले, शादी से पहले उसके किस प्रकार का आचरण था, किस प्रकार के कार्य वो किया करता था, किस प्रकार की एक्टिविटी में लिप्त रहता था। चार ऑप्शन दिए गए हैं, फिशिंग, सिंगिंग में, या फिर ड्रिंकिंग और फाइटिंग में, या फिर ड्रिंकिंग और सिंगिंग में, है ना, या ड्रिंकिंग और फिशिंग में। तो मैंने आपको प्रारंभ में बताया था कि वो काफी आ, कहानी में बताया था कोई में कि ये काफी ड्रिंक किया करता था और सिंगिंग का बड़ा शौकीन था, सिंगिंग का बड़ा शौकीन था, गिटार पर जो है सिंग आ, गाने गाया करता था, ठीक है ना। तो ड्रिंकिंग एंड सिंगिंग इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, what are Aksionov's first name. Aksionov का पहला नाम, फर्स्ट नेम क्या है? एक्सोनोव का फर्स्ट नेम है इवान दिमिट्रिक, दिमिट्रिक। क्लियर है, इसलिए ऑप्शन इसका ए ही करेक्ट हो जाएगा, आगे जाने की आपको जरूरत नहीं है। जब आप poem पढ़ेंगे तो poem में उसका पूरा नाम ही बताया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, what is Semyonich first name. Semyonich का फर्स्ट नेम क्या है? जैसा मैंने आपको बताया था मकर। क्लियर है, लियो, मकर, रंगनर या बकर, तो ये मकर अर्थात कि ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इसका, है ना, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which गेनरे अर्थात की शैली है ना, किस शैली में लिखी, सिंपल सिंपल सी बात है। In which genre is God sees the truth but waits, जो ये poem है ये किस शैली में लिखी गई है? तो यहाँ पर रियलिज्म अर्थात यथार्थवाद में लिखी गई है, प्रेबल दृष्टांत पर लिखी गई है, या फिर short story है, या all of the all of these है। तो ये जो कहानी है, जो poem है God see the truth but waits, ये जो है यथार्थवाद पर भी आधारित है, वहीं ये एक short story भी है, है ना, शॉर्ट poem है और प्रेम्बल भी है क्योंकि ये दृष्टांत है ना, दृष्टांत पर भी ये आधारित है, इसलिए इसका ऑप्शन डी करेक्ट होगा, ऑल ऑफ this है ना, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what does Aksionov's wife dream about, तो एक्सोनोव की जो पत्नी थी उसने क्या सपना देखा था, किस प्रकार का सपना देखा? एक्सोनोव बीइंग रोब्ड, कि एक्सोनोव लुट चुका है, लुट करके घर आया है वापस से, या फिर एक्सोनोव बीइंग अरेस्टेड, एक्सोनोव गिरफ्तार हो चुका है, या फिर Aksionov's returning with grey hair, grey hair. तो इसका राइट ऑप्शन यही होगा दोस्तों, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। उसकी पत्नी ने सपना देखा था, स्वप्न देखा कि जो एक्सोनोव है वो जब रिटर्न आता है वापस तो तब तक उसके बाल जो है सफेद हो चुके होते हैं। क्लियर है, इसलिए ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, नेक्स्ट क्वेश्चन है to where does Aksionov set out at the beginning of story. तो स्टोरी की शुरुआत में क्या कहा जा रहा है, to where does Aksionov set out at the beginning of story. तो स्टोरी की शुरुआत जो है, स्टोरी की शुरुआत जो है दोस्तों आ, कहाँ के लिए, मतलब स्टोरी की शुरुआत में जो है वो व्यक्ति कहाँ जाता है या जो घटना घटित होती है उस घटना की शुरुआत कहां से होती है, है ना। तो ऑप्शन में चार है, मॉस्को से, क्योंकि मॉस्को की जेल में वो बंद था, साइबेरिया, साइबेरिया में वो अरेस्ट हुआ था, ठीक है ना, निंजी फेयर अर्थात अर्थात की निंजली निंजनी निजनी मेला, या व्लादिमीर फेयर। तो व्लादिमीर शहर में मेला था तो नहीं, निजनी जो फेयर है, निजी फेयर जो है, निजनी जो मेला था दोस्तों, इस मेले में जाने के कारण ही इस घटना, इस स्टोरी की शुरुआत होती है, इस पूरी घटना की शुरुआत जो है इस मेले से ही होती है, इस मेले के कारण होती है, इसलिए ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which literary device best describe the phenomenon Aksionov's grey hair. Grey Aksionov के जो बाल सफेद हुए, बाल सफेद हुए हैं, ये किसकी क्या है, ये ये क्या बताता है स्टोरी में?
तो ये जो इसके बाल सफेद होना मतलब कि एक प्रकार का संकेत था, एक्सोनोव के लिए एक प्रकार का संकेत था कि उसके साथ किस प्रकार की घटना घटित हो सकती है, हो सकता है लंबे समय के लिए वापस ना आ पाए, है ना। तो ये एक संकेत था और संकेत होने के कारण इसको सिंबल के रूप में इसको यूज किया गया है, सिंबल के रूप में, ठीक है ना, सिंबल के रूप में इसको यूज किया गया है, इसलिए ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which answer best defines spray. Spray के लिए कौन सा आंसर बेस्ट होगा या स्प्रे को कौन सा, ये चार ऑप्शन दिए गए, चार ऑप्शन में से कौन बेहतर तरीके से डिफाइन करता है। आइए एक एक ऑप्शन को देखते हैं। टाइप ऑफ यंग फिश या अ पीरियड ऑफ एब्स्टेशन या अ ओमिनियस साइन या फिर अ पीरियड ऑफ ड्रिंकिंग। तो दोस्तों एन ओमिनियस साइन इसका राइट ऑप्शन होगा, राइट ऑप्शन होगा इसका ओमिनियस साइन। और यहां पर ऑप्शन बताया जा रहा है option D period of drinking. तो ये थोड़ा सा दोस्तों मैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन इसको मैं चेक करके आपको डिस्क्रिप्शन में इसको एक्सप्लेन करूंगा, बताऊंगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में थोड़ा सा डाउट जा रहा है, मैं इसको चेक करके आपको राइट ऑप्शन इसका बताऊंगा, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका आंसर राइट आंसर मिल जाएगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। एक्चुअल में क्या ना थोड़ी कुछ कभी कभी टाइपिंग में भी जो है मिसप्रिंट हो जाता है, प्रॉब्लम हो जाती है, तो ज्यादा इसमें छोटी मोटी गलतियां होती रहती है ना, ज्यादा फोकस ना करें चीजों पर। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर मैं आप लोगों को बताऊंगा, डिस्क्रिप्शन में आपको पता चल जाएगा, या फिर नेक्स्ट जो क्लास होगी मैं उसमें बता दूंगा आप लोगों को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, how does Aksionov interprets his wife's dream. Aksionov ने उस uh, अपनी पत्नी के द्वारा देखे गए सपने को कैसे लिया, है ना, उसको कैसे इंटरप्रेट किया। राइट right, uh, चार ऑप्शन हैं। एज ए टोटल नॉनसेंस, क्या उसने उसको सिर्फ बकवास समझा, या एज अ बैड ओमेन, एक बुरे सपने की तरह, या फिर एज अ लकी साइन, या फिर he never learn of the dream, उसने सपने से कुछ नहीं सीखा, कुछ नहीं समझा। तो जब वाइफ, उसकी वाइफ ने उसको सपने के बारे में बताया तो एक्सोनोव ने उसको जो है एक लकी साइन की तरह यूज किया, लकी साइन समझा उसको वाइफ ने कहा, और उसने जवाब में कहा था कि ये तो अच्छी बात है, ये तो अच्छी बात है, ये एक लकी साइन है मेरे लिए, इसलिए ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Next question, question number sixteen है, what town is Aksionov from. Aksionov किस शहर का निवासी था? तो व्लादिमीर शहर का था। कई बार रिपीट हो चुका है आंसर तो, है ना, तो यहाँ कुछ बात जानने की जरूरत ही नहीं है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what mode of transport does Aksionov use the travel. तो एक्सोनोव ने जो है जब ये यात्रा के लिए जा रहा था तो ये इसने ट्रेवलिंग के लिए किस प्रकार के साधन का प्रयोग किया था? ट्रेवलिंग के लिए ट्रेन का किया था, कार से गया था, या हॉर्स ड्रॉन कैरेज के गया था, या ट्रक से गया था। तो ये घोड़ा गाड़ी से गया था, हॉर्स ड्रान से गया था, है ना, घोड़ा गाड़ी से गया था ये। क्लियर है, इसलिए ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था who does Aksionov first meet on his way to the fair. तो उसने जो उसका रास्ता था जिस जहां वो मेले में जा रहा था, तो उसने उसकी मुलाकात किससे हुई थी, पहली मुलाकात उससे की किससे हुई थी? सिमोनिस से हुई थी क्या? नहीं हो पाई उसकी, तो छब्बीस साल बाद जेल में हुई थी उसकी मुलाकात। फेलो मर्चेंट, जी हाँ फेलो मर्चेंट से हुई थी, एक उसके ही समान एक और व्यापारी था, उस व्यापारी से उसकी मुलाकात हुई थी, इसलिए ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what does Aksionov stay on his way to the fair. जब ये मेले में जा रहा था तो ये कहां रुका था? तो एन इन, एन इन, और इन का मतलब क्या होता है दोस्तों, आप सभी जानते हैं, हिंदी में इसको सराय भी बोलते हैं, सराय भी बोलते हैं, लॉज भी बोल सकते हो, है ना, इसके धर्मशाला भी बोल सकते हो। तो यात्रियों के रुकने के लिए जो व्यवस्था होती है ना उसको ही इन कहा जाता है, इसलिए ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है question number twenty, what is the samovar. Samovar क्या है? स्वॉर्ड है, तलवार है, या कोई गाड़ी है, टाइप ऑफ कैरिवर है, या टी अर्न है, मतलब कि जो है टी अर्न, टी अर्न। इसका राइट ऑप्शन डी होगा, राइट ऑप्शन इसका डी होगा, सेमोवर। हालांकि ज्यादा वर्णन नहीं किया मिला है इसका poem के अंदर, लेकिन छोटी छोटी बातें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है what does it mean to alight, to alight. तो इस poem के अंदर जो है अलाइट का मतलब क्या है, है ना, अलाइट का हिंदी अनुवाद उतरना होता है, तो अलाइट का मतलब क्या है? सिंपल सा जो हमारे नॉर्मल लाइफ में होता है वही होता है, क्या? व्हीकल से उतरना, ठीक है ना, व्हीकल से मतलब गाड़ी से नीचे उतरना। राइट ऑप्शन, ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों? देखिए डिसेंट फ्रॉम अ व्हीकल, ठीक है, क्लेम मतलब कि गाड़ी में चढ़ना नहीं बल्कि डिसेंट फ्रॉम व्हीकल, गाड़ी से नीचे उतरना, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the troika, what is the troika. ये ट्रोका क्या है? ट्री ऑफ एनीथिंग या vehicle pulled by the horses, three horses, या फिर the three pronged fork, या फिर थ्री प्रोंग्ड स्वॉर्ड। तो ये तलवार फलवार वगैरह नहीं, बल्कि थ्री हॉर्स, थ्री हॉर्स एक ऐसी गाड़ी, अ व्हीकल पुल्ड, जो पुल्ड मतलब खींचना, जो कि तीन घोड़ों के द्वारा खींची जाती हो, उसको ट्रोका कह कहा जाता है, है ना, इसलिए ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the Aksionov doing when the police arrive to question him, police arrive to question him.
तो जब पुलिस एक्सनोव के पास इंक्वायरी करने के लिए पहुंची तो उस समय एक्सनोव क्या कर रहा था? तो वो गिटार बजा रहा था। क्या कर रहा था दोस्तों? गिटार बजा रहा था, प्लेइंग the guitar, क्योंकि सिंगिंग का बड़ा शौकीन था वो, है ना, इसलिए ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सेकंड लास्ट क्वेश्चन है इसका, what does the official accuse Aksionov's of having done? किस जुर्म में उसको अरेस्ट किया गया था, कौन सा जुर्म था उसके ऊपर, मतलब कौन सा केस चल रहा था? किलिंग his coachman नहीं, ये गलत हो जाएगा। इन कीपर भी नहीं था, किलिंग वाइफ भी नहीं, किलिंग the fellow merchant, जी हाँ, एक व्यापारी के कत्ल के जुर्म में उसे जेल में डाला गया था, ठीक है, इसलिए option D correct. Next question है, what does the official official find among Aksionov's possession? तो एक्सनोव का जो सामान था उसमें पुलिस वालों को क्या मिला? तो एक्सनोव के सामान में या संपत्ति में जो भी उसका सामान था उसमें उसको खून से सनी हुई एक तलवार, एक चाकू मिला था, ठीक है, जो कि मकर ने उसके सामान में छुपा दिया था, उसको मारने के बाद में उसके सामान में छुपा दिया, ठीक है ना। तो एक ब्लडी नाइफ उसको जो है उसके सामान में मिला था, इसलिए ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा। और इस तरह से पच्चीस क्वेश्चन मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताया, जो कि प्रत्येक क्वेश्चन का रिवीजन आपको लगाना कंपलसरी है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कहीं से भी एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। शॉर्ट टाइम में क्लासेस कंप्लीट करने का बस एक यही मात्र तरीका है जिसमें मैं आपको एग्जाम से पहले इस सीरीज को कंप्लीट करवा सकता हूं, अन्यथा इसकी डिटेल क्लासेस जो है फिर से कंटिन्यू करने वाले ही हैं, जैसे ही ये कंप्लीट होगी क्लासेस, डिटेल क्लासेस फिर से कंटिन्यू हो जाएगी, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देख, नेक्स्ट जो सेशन होगा वो देखने को मिलेगा यूनिट सेकंड के कॉम्प्रहेंशन स्किल्स में पैंतालीस क्वेश्चन आंसर का आंसर वाली एक लेक्चर होगा। नेक्स्ट लेक्चर में पैंतालीस question answer, M C Q question answer पर डिस्कस करेंगे, जो कि कॉम्प्रहेंशन स्किल्स पर डिपेंडेंट होंगे, ठीक है ना। उसके बाद में यूनिट थर्ड पर मूव करेंगे, पचास क्वेश्चन की एक सीरीज होगी। उसके बाद में राइटिंग स्किल्स पर आएंगे फोर्थ यूनिट के अंतर्गत हंड्रेड क्वेश्चन डिस्कस करना है। उसके बाद में स्पीच स्किल्स पर जिसमें पचास क्वेश्चन डिस्कस करना है। तो इस प्रकार से ज्यादा सेशन नहीं होंगे, जल्दी से सेशन ये जो सीरीज है ये कंप्लीट हो जाएगी। क्लियर है? चलिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में दोस्तों, तब तक आप सभी का धन्यवाद। Thank you, thank you so much.